आज हम सीखेंगे बाजार जाना सबसे पहले नाक, मूँ को मास्क या कपड़े से ढखें प्लास्टिकी वही चपले पहने जो आपने सिर्फ बाहर आने जाने के लिए रखी है सामान लाने के लिए प्लास्टिक की बालती और साथ में 70% अलकोहल वाला छोटा सैनिटाइजर रख लें अब घर से बाहर निकलें बाहर अनावश्यक कुछ ना चुएं बाजार में सबसे 6 फुट की दूरी बना कर रखें और हाँ, ATM इस्तिमाल करने से पहले ATM का की बोर्ड सैनिटाइज करें पैसा निकाल कर कार्ड को भी सैनिटाइज करें खरीदे हुए सामान को बालती में डाल कर घर लाटें जी हाँ, करोना का खत्रा टला नहीं है इसलिए हमें बाजार जाने के नए नियम सीखने होंगे साबधानी की आदतों के साथ जीना सीखना होगा नए नियम अपनाएंगे, करोना को हर दिन हराएंगे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जनहेत में जानी आज हम सीखेंगे बाजार में पेमिंट करना पेमिंट हमेशा पेमिंट आप जैसे की भी मैप, गूगल पे, पे टी एम या अपने बैंक आप से ही करने की कोशिश करें अगर दुकानदार को कैश दें, तो जितने का सामान है उतने खुले पैसे दें दुकानदार से खुले नोट या सिक्के ना लें, इनमें वाइरिस हो सकता है अगर लेने पड़ें, तो उन्हें हाथ में ही रखें और घर पहुँचते ही कागज के नोटों को टीबल पर रख कर किसी और से उस पर गरम इस्त्री करवाएं सिक्कों को सत्तर प्रतिशत अलकोहॉल वाले हैंड सैनिटाइजर या साबून और पानी से धोएं उसके बाद अपने हाथ भी साबून से धोलें जी हाँ, करोना का खत्रा टला नहीं है इसलिए हमें बाजार में लेन देन के नए नियम सीखने होंगे साब्धानी की आदतों के साथ जीना सीखना होगा नए नियम अपनाएंगे, करोना को हर दिन हराएंगे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जनहित में जानी आज हम सीखेंगे लिफ्ट या सीड़ियों का इस्तिमाल करना कोशिश करें कि लिफ्ट में अकेले जाएं अपने पास हमेशा कुछ साफ कागस के टुकडे रखें लिफ्ट का बटन दबाने से पहले उनमें कुछ कागस के टुकडे अपनी उंगली पर लपेट ले अब उसी उंगली से लिफ्ट का बटन दबाएं लिफ्ट से बाहर निकलते ही उंगली पर लिप्टा कागज डेस्ट बिन में डाल दे अगर हो सके तो लिफ्ट की जगह सीड़ियों का इस्तमाल करें और सीड़ियों की रेलिंग को ना चुए जी हाँ, करोना का खत्रा टला नहीं है इसलिए हमें लिफ्ट और सीड़ियों के इस्तमाल के नए नियम सीखने होंगे सामधानी की आदतों के साथ जीना सीखना होगा नए नियम अपनाएंगे, करोना को हर दिन हराएंगे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जनहित में जारी आज हम सीखेंगे कहीं बाहर से आने के बाद घर के अंदर कैसे जाएं घर का दर्वाजन ना चुएं दर्वाजा खोलने के लिए किसी को घर के अंदर से बुलाएं बाहर से लाया सारा सामान दर्वाजे के पास या किसी अलग जगह पर रख दें अब सीधे बात्रूम जाएं, हाथ और मूँ को 20 सेकेंड तक साबुन से धोएं, अगर भीड भरी जगह पर गए हों, तो कपड़ों को डिटरजन्ट गोल में डुबो कर अच्छे से नहा लें, बाहर वाली चपल भी साबुन से धोलें जी हां, करोना का खत्रा टला नहीं है, इसलिए हमें बाहर से घर के अंदर आने के नए नियम सीखने होंगे, साबधानी की आदतों के साथ जीना सीखना होगा, नए नियम अपनाएंगे, करोना को हर दिन हराएंगे, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जनहित में जानी